गाइस, इस लेक्चर में हम वायरस, वायरॉइड्स एंड लाइकेंस देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे वायरसेस। ओके, तो वायरसेस जो है वो नॉन सेलुलर रहते हैं और ए सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी बोलते हैं। और वायरसेस को जो है ना फाइव किंगडम सिस्टम में कहीं पर भी रखा नहीं गया है, वो एक सेपरेटली ही बनाया गया है क्योंकि उसको सेल वगैरह नहीं है इस वजह से। और जो वायरसेस है ये connecting link between living and non living things, things में होता है। देखो वायरस कहीं पर भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि होस्ट बॉडी एक होस्ट बॉडी ही चाहिए उसको। होस्ट बॉडी में भी, पर कभी-कभी कैसा होता है अपन खांसते हैं, छींकते हैं तो कुछ मेरा सपोज टैब, टैबलेट है, ये टैबलेट पे मैंने ऐसा स्नीजिंग किया तो जो वायरस के वायरस है वो वहाँ पर भी आता है, मतलब वो रह जाता है, तो उससे भी यह मेरा जो टैबलेट जिस किसी ने छुआ वगैरह तो उसको भी वो हो जाता है। Suppose to be rhino virus जो अपने को सर्दी वगैरह करता है तो वो वैसे ही इधर के उधर जाता है। ओके, देखो लिविंग कैरेक्टर्स देखो वायरसेस के क्या क्या है। वायरस में डीएनए और आरएनए दोनों भी होता है, पर एक साथ, एक साथ नहीं होता है, आइदर डीएनए और either RNA, not both. Okay, protein coat भी होते हैं जिसे हम कैप्सिड कहते हैं क्या, और ये इन्फेक्शियस भी होते हैं। वायरस की वजह से ही अपने को डिसीजेस होते हैं ना, तो वो इन्फेक्ट करता है बॉडी को। इसका म्यूटेशन भी होता है, जैसे ह्यूमन बीइंग में म्यूटेशन होता है वैसे ही वो म्यूटेशन करता है, और इसमें कुछ एंजाइम्स भी होते हैं। अब देखो नॉन लिविंग कैरेक्टर्स, तो सबसे पहले don't have proper cell, okay, no respiratory system भी इस पे नहीं है, और ये क्रिस्टलाइज हो सकता है, कैन बी क्रिस्टलाइज्ड, और ये outside the host body grow नहीं करता है। इसको होस्ट की ज़रूरत होती ही होती है अगर उसकी ग्रोथ करनी है तो। ओके, देखो अब साइंटिस्ट अपने NCERT के अकॉर्डिंग, तो सबसे पहले Dmitri Ivanovsky in 1892 gave name virus, that means venom और पॉइजनस फ्लूइड। ओके, दिमित्री ने नेम दिया था और फर्स्ट डिस्कवर किया था टीएमवी, टोबैको मोज़ेक वायरस, उसमें उन्होंने वो वायरस पाया था। ओके, और उन्होंने कहा था, देखा था कि ये कुछ बैक्टीरिया से भी स्मॉलर ऑर्गेनिज्म से, तो उन्होंने उसको नाम दे दिया वायरस। ओके, और he also discover filterable property of viruses. Okay, उसके बाद एम डब्ल्यू बेजरिनेक इन 1898 इन्होंने कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूडियम के बारे में बताया था, जो कि एक इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड है। कैसा है? इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड है। डब्ल्यू एम स्टेनले सर ने इन 1935 इन्होंने क्या किया? क्रिस्टलाइज द वायरस, और एक क्रिस्टल्स जो होते हैं इसमें प्रोटीन्स होते हैं लार्ज अमाउंट में। एंड उन्होंने कहा था कि crystals are inert outside their specific host cell. And ये भी कहा था कि वायरसेस आर ऑब्लिगेट पैरासाइट. कैसे है? ऑब्लिगेट है। ये हो गए अपने scientist. Structure of viruses important है ये भी। तो देखो ये प्रोटीन कोट है, ये इसे हम कैप्सिड भी बोलते हैं। ये 95% परसेंटाइल होता है और न्यूक्लिक एसिड कितना होता है? 5%। उसमें डीएनए एंड आरएनए पर क्या होता है? आइदर डीएनए होता है और RNA, both are not present. A virus has never both DNA and RNA. Okay, either DNA और आरएनए आर प्रेजेंट और आरएनए आर प्रेजेंट. ये हो गया अपना स्ट्रक्चर के बारे में। उसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ वायरस। तो देखो प्लांट वायरसेस जो मोस्टली रहते हैं वो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए के होते हैं, most of the plant viruses. Animal viruses देखो स्मॉल सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए भी होते हैं, double stranded DNA and double stranded RNA, मतलब तीनों टाइप के भी वायरस होते हैं एंड जो एनिमल को इन्फेक्ट वगैरह करते हैं। तो वो ऐसा नहीं है कि डबल स्ट्रैंडेड नहीं कर सकता और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए नहीं कर सकता, वो तीनों भी टाइप के वायरसेस एनिमल्स को इन्फेक्ट करते हैं। और तीसरा है बैक्टीरियोफेजेस, जिसको हम बैक्टीरियल वायरसेस भी कहते हैं, तो वो मोस्टली डबल स्ट्रैंडेड डीएनए रहता है इसमें।
Mostly double stranded DNA. Okay, ये भी थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। अब वायरॉइड्स के बारे में देखते हैं। वायरॉइड्स टियोडेनियर ने डिस्कवर किया था इन 1971 और वायरॉइड्स में प्रोटीन कोट एब्सेंट होता है। क्या होता है? Viroid coats are absent. Genetic material is extremely small RNA. Okay, जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो बहुत छोटा अमाउंट में होता है। Molecular weight is low as compare to virus. क्यों भाई? क्योंकि प्रोटीन कोट ही एब्सेंट है ना उसमें, तो वेट तो ऑब्वियसली कम हो जाएगा। और ये जो है ये प्लांट वायरस है। कौन सा वायरस है? Plant. Twenty different types of disease are caused by viroids. उसमें से एक आपने NCERT में दिया है, वो जो है पोटैटो स्पिंडल डिसीज, और बाकी के आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। साइंस के बारे में, ये इसमें न्यूक्लिक एसिड एब्सेंट होता है एंड जो प्रोटीन होता है वो एबनॉर्मली फोल्डेड होता है एंड ये प्रोटीन क्या फॉर्म करता है? प्रोटीन कोट फॉर्म करता है और ये इन्फेक्शियस होता है। ये जो प्रोटीन कोट है इन्फेक्शियस है। Okay, molecular weight is almost similar to viruses. क्यों? क्योंकि भाई प्रोटीन कोट है पर वो कैसा है, फोल्डेड टाइप में है, तो थोड़ा सा थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है, पर ऑलमोस्टली सिमिलर आता है। और प्रायोन्स जो है वो एनिमल वायरस है, ये इम्पोर्टेंट है एनिमल इसमें। देखो अब ये डिसऑर्डर्स क्या क्या करता है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट न्यूरो डीजनरेटिव डिसऑर्डर्स, कौन सा न्यूरो डीजनरेटिव डिसऑर्डर्स, इसमें देखो कैट कैटल्स में भी होता है और ह्यूमंस में भी होता है। तो जो कैटल्स में होता है उससे हम बोवाइन स्पंजीफॉर्म इंसेफेलोपैथी बोलते हैं, और इसका एक दूसरा भी नाम है जिसे हम मैड काउ डिसीज बोलते हैं। एंड जो ह्यूमंस में होता है वो होता है सी आर जैकब डिसीज, जिसे हम क्रूड्स जेकब क्रूड्स जेकब सिंड्रोम भी बोलते हैं। क्या? अरे सॉरी, सिंड्रोम।
ये हो गए अपने प्रायंस। उसके बाद लाइकन्स। लाइकन्स जो होते हैं वो स्लो ग्रोविंग होते हैं। कैसे? इसकी ग्रोथ धीमी धीमी होती है। पेरेनियल मीन्स लॉन्ग टाइम तक ये रह सकता है। Symbiotic association between algae and fungi में होता है। इसका जो एसोसिएशन होता है वो most probably algae and fungi में होता है। तो देखो इसे फाइकोबाइंट और माइकोबाइंट कहते हैं। जो फाइकोबाइंट होता है वो अल्गल कंपोनेंट होता है और जो फाइको जो माइकोबाइंट होता है वो फंगल कंपोनेंट होता है। तो देखो फाइकोबाइंट का फोटोसिंथेसिस करता है तो ये क्या करता है, ये न्यूट्री खाना बनाता है, न्यूट्रिशन बोलो उसे। एंड ये क्या करता है, ये फाइकोबाइंट न्यूट्रिशन माइकोबाइंट को देता है, प्रोवाइड फूड। सपोज करो प्रोवाइड फूड टू माइकोबाइंट। देखो माइकोबाइंट का मेन क्या का है, reproduction, structure of lichens, lichens का स्ट्रक्चर में एंड एब्सॉर्प्शन, ये सब के सब काम माइकोबाइंट करता है। तो ये जो mycobionts mineral nutrients and water absorb करता है और ये फाइकोबाइंट को देता है। क्या क्या देता है? मिनरल, न्यूट्रिएंट, वाटर। मतलब जो एब्सॉर्बेबल चीज़ें हैं वो माइकोबाइंट मतलब माइकोबाइंट मतलब फंगल कंपोनेंट फाइकोबाइंट को देते हैं। तो NCERT में अपनी लाइन दी है, देखो, algae prepare food for fungi and fungi provide shelter and absorb mineral nutrients and water for its partner. देखो जो मैंने कहा ये फूड प्रोवाइड करती है न्यूट्रिशन एंड ये क्या करती है, शेल्टर भी देता है माइकोबाइंट फाइकोबाइंट को और वाटर मिनरल्स भी दे देता है। सो चैप्टर अपना हो गया है ख़त्म। चैनल को लाइक शेयर एंड Subscribe कर दो थोड़ा ज़रा, और कल से हम प्लांट किंगडम देखने वाले हैं।